इम्गे उप्ता इना इवियम रांची के डिरेक्टर है और लंबे समय से आप बच्चों का मारदर्सन करते रहे हैं उप्ता जिए हम आप से जानना चाहेंगे कि इरिजुएशन के यहां के रिजल्ट रांची इम्रसिटी की परिप्षाएं समाप्त हुए है अब जो अब किस तरह से बच्चोंगा अपने केरियर के प्रतिस्सा जब होना चाहिए जी सही बात है ये जिन्दी का ये कहा जाए तो जो सैक्षनिक जैसे स्कूल कॉलेज अंतिम पड़ाव है इनका अब ये जनरली जो होते हैं स्टुएंट मिडियो कर कहा जाए या जी भी अच्छे भी है उनका सबके फैमली का प्लाइन गारजियन का ये होता है ग्रेजिशन हो गया है और इसके बाद अपने जॉब ले ले और जॉब में भी सिकूरिटी होना चाहिए सभी जगर जॉब की बात नहीं होनी चाहिए जोकिने स्लाइज हो सेंटर गॉर्मेंट की करना चाहिए और नहीं भी आया है तो उसके लिए प्लाइन है मैं परसंटेज की बात यहां इसलिए करना चाह रहा हूं कि बैंकिंग सर्विस करना चाहते हैं प्रविशनर ओफिसर के लिए तो उनका अभी देखा जा रहा है कि पहले तो ग्रेजुएट होना चाहिए था ल के लिए भी प्लाइन्ग है वो बैंक्लर का भी जे सकते है और सबसे बड़ी अच्छी बात है कि अगर जो बैंक्लर की के label lizable है तो bank clerk join करके तीन साल में आप officer बन सकते हैं उसके बाद भी आपका promotion होते होते हैं AGM से उपर रेक्ट भी जा सकते हैं ठीक है, promotion गत्रूँ आप प्रोविशनल officer, अभी तो P.O. जो होते हैं officer होते हैं, प्रोविशन दो year का period उनका भी होता है लेगिन आप clerk अगर जॉइन करते हैं, थ्री एर में आप officer बन जाएंगे इसमें ऐसा कोई marks bar नहीं है कि जिसका 55 से कम है, वो भी आप apply कर सकते हैं आराम से कर सकते हैं वो clerk के अभी फर सकते हैं कुछ bank में ऐसे 45 परसंट भी होते हैं तो प्यो टारेट ले सकते हैं इसके अलावा, staff selection commission है, railway है UPSC तक का भी आप exam graduation के बाद टार्गेट करते हैं जितने भी central government के offices level के examinations होते हैं सारे minimum qualifications उसके graduation होते हैं और दूसरा होता है, age factor होते है तो minimum में जो भी graduate best पर आप examinations देता है तो minimum 21 year होने चाहिए तो I think बहुत सारे student के हो गए कुछ ही ऐस student है जिनका 21 year अभी नहीं होगा होगा जो graduation के exam दे चुके हैं तो planning different sectors है like UPSC हो गया है, आपके जारकन का UPSC हो गया है आपके यो nearest या procedure आज़े है, B.R. हो गया वेस्ट पंगाल हो गया, या all over any आप जितने भी एस्टेट से सबका एस्टेट लेवल पर services, commissions के examination होते है उसके लिए भी अपना तियारी कर सकते है तो निश्य तुम से graduation के exam दो दिया है पहले से वो अपने सपने को सजोए होंगे कि planning हमको graduation के jam के बाद वो करने है बिल्कुल आप उस तरह पागसर होने की आपकी सही समय आ गई है लेकिन सही समय के साथ सही रननिती भी होने चाहिए रननिती और कितने समय लगेंगे और किन-किन किताबों को पढ़ने चाहिए और approach कैसे होने चाहिए scientifically, to the point approach होना चाहिए जो कि आपके new patterns के pattern पर आप त्यारी कर रहे हैं ना कि आप त्यारी कर रहे हैं लेकि पता चला है एक jamination के pattern पर नहीं कर रहे हैं तो फिर जाके आपके समय बरबाद हो जाएंगे इसलिए आप निश्चितुम से पहले किसी career counsellors मेरे किसी अच्छे आप senior से मिले और या नहीं तो किसी coaching इस सूट से जाए या नहीं तो किस समाचार पत्रों में career counselling का program होते रहते हैं आपके PPL नजर लाइप प्रोग्राम से telephone से contact कर सकते हैं consult कर सकते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए vacancy काफी है comparatively study करने पर देखा गया है यतने भी recruitment board होते है उसमें क्या होता है bank का vacancy काफी है bank में provisional post के लिए provisional offices के लिए और clerical cadre के लिए और not only provisional officer general clerical agriculture offices के लिए technical जो होते है management training वेगरा यह सब के भी यह काफी frequency आ रहा है तो इसमें एक अच्छा स्पोफ है graduate student के लिए और इसमें क्या होता है सबसे अच्छी बात है कि बहुत कम ही समय में आप salary पा सकते हैं बैंक में बजाकर कम समय का बात में कहना चाहता हूँ तो six month अगर regular and honestly के साथ तैयारी करते हैं तो आप किसी बैंक में अपने आपको पाता है